पार्टनरशिप के इस पार्ट में हम देखेंगे पार्टनरशिप के क्वेश्चंस, लेकिन वो क्वेश्चंस होंगे आपके Data Sufficiency के फॉर्म में। तो पार्टनरशिप के क्वेश्चंस तो हम कवर करेंगे, साथ ही साथ Data Sufficiency का भी एक वीडियो इसी में ही कवर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, पार्टनरशिप के मैंने पहले दो वीडियो दे चुके हैं, तो अगर आपने वो दोनों वीडियोस नहीं देखे हैं तो यहाँ पे मैं आपको नीचे लिंक दे रहा हूँ। इस लिंक पे आप क्लिक करके उन दोनों वीडियोस को देख सकते हैं, जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी क्लियर हो जाए। फिर आप इस पार्ट के साथ कंटिन्यू करिएगा। अगर आप मोबाइल पे हैं तो यहाँ आपको कॉर्नर में लिंक मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप उन सारी वीडियोस को देख सकते हैं। अब पार्टनरशिप के पार्ट 3 में हम क्या स्पेशल करने वाले हैं कि इस वीडियो के थ्रू मैं आपको पार्टनरशिप के क्वेश्चंस तो करा ही रहा हूँ, साथ ही साथ में Data Sufficiency के रूप में उसे करा रहा हूँ। तो इससे आपको Data Sufficiency के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है और क्या कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए ये भी आपको पता लगती रहेंगी। तो I hope आपको ये आइडिया पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे है, क्या लिखा हुआ है? Ravi, Gagan, Nitin started a business firm in partnership. What is Gagan share in profit earn by them at the end of the year. आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि गगन का शेयर क्या होगा प्रॉफिट में साल के खत्म होने के बाद। तो यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन पूछा गया है और आगे आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, 1 एंड 2। अब इन्हीं दोनों स्टेटमेंट की हेल्प से आपको आंसर को फाइंड करना है। तो देखिए, Data Sufficiency के जो क्वेश्चंस होते हैं उनके लिए आपको कोई स्पेशल ट्रिक सीखने की जरूरत नहीं होती। मतलब जैसे हम लोग अलग-अलग टॉपिक सीखते हैं, जैसे टाइम एंड वर्क सीखा, टाइम एंड डिस्टेंस सीखा, अभी पार्टनरशिप सीख रहे हैं, तो इन सब के अपने सब के अपने कॉन्सेप्ट होते हैं जिन्हें हमको सीखना होता है। अब Data Sufficiency आपका ऐसा टॉपिक है जिसके लिए आपको कोई और कॉन्सेप्ट सीखने की जरूरत नहीं है। आपने जो पहले से सीखा हुआ है time and work, time and distance, partnership, ages, ratio, proportion, इन्हीं सारे कॉन्सेप्टों का यूज करके Data Sufficiency के क्वेश्चंस बनते हैं। तो अगर आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना नहीं आता, मतलब आपको टाइम एंड वर्क सॉल्व करना नहीं आता है, तो Data Sufficiency के क्वेश्चंस को आप सॉल्व नहीं कर सकते हैं। आपको पार्टनरशिप सॉल्व करना नहीं आता है तो आप Data Sufficiency के क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आपको इन सारे टॉपिक्स की इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए, जिससे आप Data Sufficiency के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। अभी आगे मैं बताता चलूँगा कि ये मैं क्यों बोल रहा हूँ। अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है क्या गगन का शेयर क्या होगा प्रॉफिट में। तो आप अभी थोड़ा सा रिकॉल करिए कि हमने अभी दूसरे पार्ट में क्या देखा था कि किसी का भी हमको प्रॉफिट निकालना है तो हमको दो चीज़ें पता होनी चाहिए। पहला क्या, उसका इन्वेस्टमेंट कितना है, दूसरा क्या कि वो कितने टाइम पीरियड के लिए है। और जितना उसका इन्वेस्टमेंट होगा और जितना उसका टाइम पीरियड होगा, दोनों का मल्टीपल ही क्या होगा उसका प्रॉफिट में रेशियो, ठीक है। तो अगर दो पर्सन्स होते थे तो हम ऐसे करते थे I one into T one ratio I two into T two, और ये क्या होता था P one is to P two. तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो आप इसे सॉल्व कैसे करेंगे? तो यहाँ पे आपको गगन का शेयर चाहिए होगा। इसका मतलब क्या होगा, आपको ये भी पता होना चाहिए कि गगन की इन्वेस्टमेंट कितनी है और गगन ने कितने पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट की है। ये आपको अगर दोनों चीज़ें दिया हो तब तो वेल एंड गुड है, आप आसानी से निकाल सकते हैं। या फिर ये पूरी इन्फॉर्मेशन ना दे करके आपको सीधे इसे रेशियो के रूप में ही दे सकता है। मान लीजिए तीन लोग हैं तो ऐसे दे दिया two is to three is to one की रेशियो में उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो यहाँ से भी आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। मतलब कुछ कुल मिला के आपको इन्वेस्टमेंट का रेशियो पता होना चाहिए जो जिससे आप प्रॉफिट का रेशियो निकाल सकते हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखनी होगी कि आपको हर एक स्टेटमेंट्स को पढ़ते जाना है। जैसे हम यहाँ पे पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, क्या, Ravi, Gagan and Nitin invested the amount in the ratio two is to four is to seven, कि रवि, नितिन और गगन ने इस रेशियो में इन्वेस्टमेंट किया है। और हमको पता है ये कि एक साल की बात हो रही है, तो अगर इस रेशियो में इन्वेस्टमेंट किया है, सबके साथ बारह का गुणा हो जाना है तो वो तो कट ही जाता है, तो ये कोई मैटर नहीं करेगा। तो आपको इन्वेस्टमेंट को ही ध्यान रखना होगा और यही आपका क्या बन जाता है, प्रॉफिट का रेशियो। तो आपको ये देखना है कि ये जो पहला स्टेटमेंट दिया गया है क्या इसका यूज करके, केवल और केवल इसका, आगे आपको नहीं पढ़ना है, केवल पहला स्टेटमेंट पढ़ के आप क्या क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। सोचिए आप निकाल सकते हैं। ऊपर देखिए आपको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है बजाय इसके कि तीन लोगों ने स्टार्ट किया है बिजनेस, ठीक है। और यहाँ पे आपको केवल क्या पता है, ये पता है कि इन्वेस्टमेंट इनका रेशियो क्या है या प्रॉफिट रेशियो आपको यहाँ पे दे दिया गया है। तो आपको प्रॉफिट निकालना है, रेशियो नहीं निकालना है, ठीक है। तो प्रॉफिट निकालने के लिए या तो आपको रवि का, एक गगन का या नितिन का इंडिविजुअल किसी एक का आपको प्रॉफिट पता हो कि रुपए के टर्म में कि उनका प्रॉफिट इतना है, या फिर दूसरी चीज़ आपको क्या पता होनी चाहिए कि इन तीनों का टोटल प्रॉफिट आपको पता चल जाए, तभी आप निकाल सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले स्टेटमेंट का यूज़ करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगर आपको ये पता चल गया तो आप आगे बढ़िए दूसरे स्टेटमेंट पे। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है, Nitin share in the profit is rupees eight seven five zero, कि नितिन का शेयर प्रॉफिट में क्या है, आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये। तो कई लोग ये एज्यूम कर लेते हैं कि ऊपर हमको क्या दे दिया गया, हमको दे दिया गया है रेशियो। तो जब क्वेश्चन को पढ़ते हैं और दूसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं कि अच्छा उनको प्रॉफिट पता चल गया, तो सोचते हैं अब यहाँ से तो क्वेश्चन बहुत आसानी से निकल सकता है, और वो सोचते हैं दूसरा वाला ही ऑप्शन हमारा सही हुआ क्योंकि यहाँ से हमने आंसर निकाला है। जबकि ऐसी बात नहीं है। जब भी आप दूसरा स्टेटमेंट पढ़ें, तीसरा पढ़ेंगे, तो उस केवल स्टेटमेंट को ध्यान रखेंगे, उसके ऊपर हमने जो पढ़ा है उसको ध्यान नहीं रखते हैं, ठीक है। तो नितिन का शेयर कितना है, आठ हज़ार सात सौ पचास। क्या केवल इतनी इन्फॉर्मेशन से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं? आप खुद से सोचिए। तो आपको पता है कि केवल हमको प्रॉफिट दिया गया है कि नितिन का प्रॉफिट कितना है, और ऊपर हमको ये जो मेन क्वेश्चन है इसमें हमको कुछ नहीं पता, ना तो इन्वेस्टमेंट का रेशियो पता है, ना तो प्रॉफिट का रेशियो पता है, कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई। मतलब क्या, दूसरे स्टेटमेंट का यूज़ करके भी हमको आंसर नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो दोनों का यूज करके हमको आंसर नहीं मिलता है, तो आप ऐसे नहीं लगाएंगे कि आप जाके यहाँ पे डी पे क्लिक कर दीजिए कि both one and two are not sufficient to answer. ये बहुत बार गलती कर देते हैं लोग, दोनों स्टेटमेंट्स को चेक करते हैं, दोनों ही गलत होते हैं, अलग-अलग नहीं दे पाते, तो सोचते हैं डी वाला ऑप्शन आपका सही हो गया, जो कि पूरी तरीके से क्या है, गलत है। जब भी आपके सारे स्टेटमेंट्स गलत होते हैं तो आप क्या स्टार्ट करेंगे, उन्हें क्लब करना या कंबाइन करना। अब हम यहाँ पे पहले स्टेटमेंट और दूसरे स्टेटमेंट दोनों को कंबाइन करके पढ़ते हैं, ठीक है। पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि रवि, गगन और इनके इन्वेस्टमेंट का अमाउंट कितना है, किस रेशियो में है, two is to four is to seven के रेशियो में है। और दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि नितिन का शेयर इसमें कितना है, आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये। तो मतलब यहाँ पे हमको प्रॉफिट का ये रेशियो पता है और प्रॉफिट भी किसी एक पर्सन का पता चल गया, नितिन का प्रॉफिट परसेंटेज या प्रॉफिट में शेयर कितना है ये हमको पता चल गया। तो नितिन कौन है यहाँ पे, सबसे लास्ट में है, मतलब ये सेवन वाला। तो सेवन अपॉन में सात दो नौ और चार कितना आ गया, तेरह। सात बटे तेरह की वैल्यू हमको पता चल गई आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये, ठीक है। तो हमको निकालना क्या है, गगन का शेयर, ये जो आपका बीच वाला है, तो इसका शेयर आपको निकालना है तो क्या करेंगे, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था हमने, मतलब पिछले पार्ट में हमने ऐसे ही एक क्वेश्चन देखे थे। तो चार बटे में तेरह और इसको क्या मान लेंगे एक्स, तेरह से तेरह कट जाएगा, ठीक है। और आपकी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, आठ हज़ार सात सौ पचास बटे में सात गुणे में चार। अगर कट कर लीजिए आप, सात से कट करेंगे कितना हुआ, सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, और ये पैंतीस आपका पूरा कट देगा। और इसे आप गुणा कर लीजिए, एक सौ पच्चीस गुणे में चार कितना होता है, पाँच सौ, और एक जीरो है तो पाँच हज़ार। तो x की वैल्यू या यहाँ पे x हमने क्या माना था, गगन का शेयर, तो वो हमको यहाँ से ईजिली पता चल गया। कैसे, जब हमने पहले और दूसरे दोनों को कंबाइन कर दिया तो हमको पता चल गया, इसका मतलब हमको आंसर मिल गया, ठीक है। और एग्जाम टाइम में आपको क्या करना है, ये तो मैंने आपको आंसर निकाल के दिखा दिया, अभी जितने भी क्वेश्चन होंगे मैं आपको करके भी दिखा दूंगा कि उन्हें सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा, लेकिन आपको एग्जाम टाइम में ये पूरा ये प्रोसीजर करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हमसे आंसर नहीं पूछा गया कि गगन का शेयर कितना है। आपको यहाँ पे कहीं पे आंसर नहीं मिलेगा फाइव थाउजेंड रुपीज़ का, कहीं भी आपको यहाँ से लेके यहाँ तक ये नहीं मिलेगा। आपको बस ये बताना होगा कि आप पहले और दूसरे का स्टेटमेंट का प्रयोग करके किसका स्टेटमेंट का प्रयोग करके आप आंसर निकाल सकते हैं, या तो फर्स्ट का, या तो सेकंड का, या तो दोनों का, या फिर दोनों का ही यूज करके नहीं मिलता है। तो आप इतना कॉमन सेंस से समझ सकते हैं कि आपको प्रॉफिट का रेशियो पता चल गया और एक का क्या पता चल गया, आपको प्रॉफिट पता चल गया। तो ये दोनों चीज़ें निकाल आपको जब मिल गई हैं तो आप गगन का शेयर निकाल सकते हैं, या फिर रवि का शेयर भी निकाल सकते हैं, या फिर टोटल पूछा जाए तो टोटल भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमको बस अपना जो बेसिक कॉन्सेप्ट है पार्टनरशिप का वो पता होना चाहिए, क्या कि हमको इन्वेस्टमेंट का रेशियो पता होना चाहिए, प्रॉफिट का रेशियो पता होना चाहिए। और अगर प्रॉफिट की बात की जा रही है, किसी का प्रॉफिट निकालना है, तो या तो जितने पर्सन्स लगे हुए हैं पार्टनरशिप में उनमें से सबका टोटल प्रॉफिट पता होना चाहिए, या तो किसी भी एक पर्सन का प्रॉफिट पता होगा तब पर भी हम अपना काम कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इतना कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आ गया तो आप केवल ये देखेंगे अच्छा हमको यहाँ पे पता है प्रॉफिट का रेशियो कितना है और एक पर्सन का हमको यहाँ पे ये दे दिया कि एक पर्सन का प्रॉफिट का शेयर कितना है। इन दोनों को कंबाइन करके हम आंसर निकाल सकते हैं, मतलब दोनों को जोड़ के ही हम आंसर निकाल सकते हैं। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, ई वाला सही होगा, both one and two are necessary to answer. I hope आपको समझ में आया होगा। ये पहला आपका क्वेश्चन था, इसलिए इतनी सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने की ज़रूरत थी। आगे हम क्वेश्चंस करेंगे तो मेरे ख्याल से अब इतना एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं होगी। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। अब दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या है, what is R's share of profit in joint venture. फिर से यहाँ पे देखिए आर का शेयर ऑफ प्रॉफिट पूछा गया है, ठीक है, रेशियो नहीं पूछा गया कि आर का प्रॉफिट में कितना शेयर था, आपको ये बताना है, मतलब रुपीज़ के टर्म में कितने रुपए थे। तो आपको जब भी किसी का प्रॉफिट बताना होगा, पहली चीज़ तो क्या पता होनी चाहिए आपको, इन्वेस्टमेंट इनटू में टाइम करके आपको ये पता होना चाहिए, जिससे आपका क्या निकलेगा, प्रॉफिट में आपका रेशियो निकलेगा कि प्रॉफिट का रेशियो कितना है। जब प्रॉफिट का रेशियो आपको पता चल गया तो दूसरी चीज़ आपको क्या पता होनी चाहिए, या तो जितने पर्सन्स वहाँ पे लगे हैं सबके इंडिविजुअल में से किसी एक का शेयर की, हाँ इसका इतना शेयर है, या दूसरी चीज़ क्या पता होनी चाहिए, टोटल आपको दे दे कि इतना प्रॉफिट आपको मिला हुआ है, तो दोनों ही आप निकाल सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, फाइंड करने की कोशिश करते हैं कि कहाँ पे हमको क्या-क्या मिलता है। पहला स्टेटमेंट पढ़ेंगे हम, Q started business investing eighty thousand rupees, मतलब क्यू ने बिजनेस को स्टार्ट किया है अस्सी हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके। अब बताइए क्या केवल इस स्टेटमेंट का प्रयोग करके आपको आर का प्रॉफिट कहीं से पता चल पाता है क्या? तो जाहिर सी बात है, अब तो समझ ही रहे होंगे आप कि इस स्टेटमेंट को केवल पढ़ के हमको कुछ भी नहीं पता चलता। तो ये आपका पहला तो गलत हो जाएगा कि केवल एक का प्रयोग करके हम निकाल सकते हैं। दूसरा पढ़िए क्या है, R joined him after three months, कि आर ने ज्वाइन किया तीन मंथ्स के बाद। तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अच्छा क्यू को ज्वाइन किया है आर ने तीन महीने के बाद। अभी आपको ये बिल्कुल कुछ भी नहीं सोचना है, आपको केवल और केवल दो पे फोकस करना है। आप यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है, R joined him after three month. पहली बात तो हमको यही नहीं पता है कि आर ने किसको ज्वाइन किया है, आपको ये पूरी तरीके से निगलेक्ट करना है कि आपने ऊपर वाले स्टेटमेंट को पढ़ा है। तो तीन महीने के बाद ज्वाइन किया है तो इससे आर का प्रॉफिट का परसेंटेज हमको पता चल सकता है क्या, क्योंकि हमको पता नहीं कि आर ने किसको ज्वाइन किया है। तो केवल दूसरे का प्रयोग करके भी हम नहीं निकाल सकते। चलिए तीसरे पे चलते हैं, क्या लिखा है, P joined after four months with a capital of rupees one lakh twenty thousand and got six thousand as his share profit. अब देखिए तीसरे में क्या कहा जा रहा है कि P joined after four months with the capital. अब किसके फोर मंथ्स के बाद हमको नहीं पता, क्योंकि हमने दूसरा स्टेटमेंट हम सोचेंगे कि हमने नहीं पढ़ा।
और इतने रुपए के साथ उसने ज्वाइन किया है और इतना रुपए उसको प्रॉफिट में मिला है, ठीक है। तो तीसरे का प्रयोग करके भी हम नहीं निकाल सकते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं, क्या हम क्लब कर सकते हैं दो इन्फॉर्मेशंस को और देखते हैं क्या हम आंसर निकाल सकते हैं क्या। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, यहाँ पहला स्टेटमेंट तो आपको दिया गया कि you started business investing rupees eighty thousand, और दूसरा क्या है, R joined him after three months. अब यहाँ पे हम कंसीडर करेंगे कि आर ने किसको ज्वाइन किया है, क्यू को ज्वाइन किया है, कितने दिन के बाद, आफ्टर थ्री मंथ्स। तो आप कैसे निकालते हैं कि एट्टी थाउजेंड आप इसे मानेंगे, ठीक है, एट्टी थाउजेंड किसका है, क्यू का है, ठीक है, ये क्यू का है एट्टी थाउजेंड, और अगर इसने स्टार्ट किया है तो पूरे समय तक रहा होगा, तो ये बारह से हम गुणा कर देते हैं, ठीक है। इस टू यहाँ पे अगर हम क्या लिखते हैं, आर, आर ने क्या तीन महीने के बाद ज्वाइन किया है, तीन महीने के बाद ज्वाइन किया है मतलब कितने महीने उसने रहा होगा, वो नौ महीने रहा होगा, लेकिन उसने कितना पैसा लगाया है, मान लेते हैं एक्स रुपीज़ उसने लगाए हैं, ठीक है, क्योंकि पैसा तो हमको अभी दिया नहीं है। फिर आगे तीसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं, P joined after four months with capital of one lakh twenty thousand, और पी ज्वाइन करता है चार महीने के बाद, किसके चार महीने के बाद ज्वाइन करेगा पी, आप सोचिए किसके चार महीने के बाद पी ज्वाइन करेगा, तो पी हमारा आर के बाद आ रहा है, तो पी ज्वाइन करेगा किसे, आर के तीन महीने के बाद, चार महीने के बाद। तो चार महीने के बाद अगर हम देखेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पाँच, और इसका आपको कैपिटल पता है कितना, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या दे दिया गया है, यहाँ पे आपको पूरा रेशियो दे दिया गया इन्वेस्टमेंट का टाइम के साथ में। तो अगर इसे आप सॉल्व कर लेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, प्रॉफिट का रेशियो, और एक का प्रॉफिट आपको पता है किसका, पी का, जो भी रेशियो मिलता है उस रेशियो के बराबर में आप इसे रख दीजिए तो आर का शेयर बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। लेकिन पहले बात होगी कि हम क्या P one is to P two is to P three निकाल सकते हैं क्या। तो देखिए अगर हम यहाँ पे निकालने जाएंगे तो हमको वैल्यू नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी, देखिए यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें कट भी कर देंगे तो ये जो x की वैल्यू है ये हमको कहीं भी यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट में कहीं भी नहीं दी गई है। जब हमको x की वैल्यू कहीं पता नहीं है तो हम यहाँ पे क्या एज्यूम करेंगे, आपको एज्यूम करना होगा वैल्यू को, तो वो तो हम कर नहीं सकते हैं खुद से, कोई भी वैल्यू आप पुट कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे हमको एग्जैक्ट आंसर नहीं निकालना है, हमको केवल ये बताना है आंसर आ सकता है कि नहीं। तो देखिए हमने तीनों को अगर कंबाइन कर दिया तब पर भी आर का हमको कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं पता है, इसलिए हम P one is to P two is to P three नहीं निकाल सकते हैं, और जब ये नहीं निकाल सकते हैं तो आगे हम और कोई प्रॉफिट का शेयर नहीं निकाल सकते हैं। तो इसके लिए आंसर क्या होगा कि हमने पहले को देखा, दूसरे को देखा, तीसरे को देखा, इंडिविजुअली ये तीनों कैपेबल नहीं थे आंसर करने में, फिर हमने कंबाइन किया तीनों को, तो हम ये पाते हैं कि आर का जो कैपिटल है वो कहीं भी मेंशन नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन को आगे हम सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन होगा इसका देखिए डी वाला, even with one two and three the answer can not be arrived.
आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ठीक है, यहीं पे अगर x की वैल्यू आपको दे देता, कहीं पे R joined him after three months with capital यहाँ पे दे देता मान लीजिए सिक्सटी थाउजेंड, फिर आपके लिए बहुत आसान हो जाता। नौ यहाँ पे क्या रखते, सिक्सटी थाउजेंड रखते, जो वैल्यूज़ कट रही हैं काट के P one is to P two is to P three निकाल लेते। ठीक है, मान लीजिए लेट सपोज यहाँ पे आ जाता आपका four is to two is to eight आ जाता और ये आपको निकल आता। ये एज्यूम किया है मैंने, कोई कैलकुलेशन नहीं की है, तो ऊपर ऐसे मत सोचिएगा कि सर यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड रखेंगे तो आपकी क्या वैल्यूज आएगी, वो आपने गलत नहीं, ये एज्यूम कर लिया है मैंने आपको समझाने के लिए। तो मान लीजिए ये आ जाता आपका, तो आपको पता था क्या कि ये P का कितना शेयर है, छः हज़ार रुपये उसको मिला हुआ है, तो P के लिए आठ, तो इसे आप क्या करते, आठ बटे में सोलह, और ये आपके किसके बराबर होता, छः हज़ार के बराबर में होता। और आपको निकालना क्या होता, आपको निकालना था आर का शेयर, तो आर का शेयर ये बीच वाला था, तो आप इसे करते दो बटे में सोलह इंटू एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई वही सोलह से सोलह कट जाना था आपका, और एक्स की वैल्यू यहाँ पे आपको आ जाती। मतलब क्या होता फिर आप वन टू और थ्री का प्रयोग करके आंसर तक पहुँच सकते थे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक्स की वैल्यू ही हमको नहीं पता, इसलिए हम आंसर तक आगे नहीं पहुंच सकते हैं, तो हम तीनों को कंबाइन करके भी नहीं पहुंच पा रहे हैं। आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट चलते हैं थर्ड क्वेश्चन देखिए, वैसे हम पढ़ेंगे, हमारा ये मेन क्वेश्चन होता है जो कि पूरे हम कोई भी स्टेटमेंट अगर पढ़ रहे हो तो हम इस पूरे पार्ट का प्रयोग कर सकते हैं जो कि हमको क्वेश्चन के रूप में दिया होता है। जहाँ से स्टेटमेंट चालू होते हैं वहाँ से हम अपना सेपरेशन का काम स्टार्ट करते हैं कि अगर हम पहले को पढ़ रहे हैं तो केवल पहले को पढ़ेंगे, दूसरे को पढ़ रहे हैं तो केवल दूसरे को पढ़ेंगे, और तीसरे स्टेटमेंट को पढ़ रहे हैं तो केवल तीसरे स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, उसके बाद हम उसे कंबाइन करते हैं। तो क्या है, three friends P Q and R started partnership business investing money in the ratio five is to four is to two respectively for the period three years. अब यहाँ पे देखिए तीनों ने तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट की है, किस रेशियो में की है, five is to four is to two के रेशियो में, और ये क्या है पी क्यू और आर. तीन साल के लिए की है तो तीन लिखने की जरूरत नहीं, यही इनका क्या आ जाता है प्रॉफिट पर का रेशियो आ जाता है। ये प्रॉफिट का इनका रेशियो आ गया, इतनी बात तो आपको पता चल गई। What is the amount received by P as his profit. अब आपको बताना है कि पी को कितने रुपए मिले होंगे प्रॉफिट के रूप में। तो आपको पहली चीज़ तो क्या है कि P one is to P two is to P three तो निकल गया है आपका। अब प्रॉफिट का आपको निकालना है कि पी को कितना रुपए मिला है, तो आपको क्या चाहिए होगा, या तो आपको पी क्यू आर में से किसी एक का प्रॉफिट मिल जाए तो आप निकाल सकते हैं ईजिली, हमने देखा था हर क्वेश्चन में क्रॉस मल्टीप्लाई करके, या फिर आपको टोटल अगर प्रॉफिट मिल जाए तो भी आप पी की वैल्यू आसानी के साथ निकाल सकते हैं। स्टेटमेंट में हम यही ढूंढने की कोशिश करते हैं। चलिए पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं।
Total amount invested in the business is rupees twenty two two thousand. अब यहाँ पे कह रहे हैं कि टोटल जो इन्वेस्टमेंट है बिजनेस में वो क्या है, बाईस हज़ार। अब यहीं पे आके बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको ये लगता है कि बाईस हज़ार हमको पता चल गया, अब यहीं से हम पी की वैल्यू को रख करके आंसर को निकाल सकते हैं। और वो ऐसे कर देंगे कि पाँच और टोटल ये वैल्यू कितनी आ जाती है ग्यारह, और सो इसे वो इन्वेस्टमेंट की जगह अगर ध्यान से नहीं पढ़ते हैं, केवल रुपया पढ़ते हैं, टोटल आगे पढ़ा, टोटल अमाउंट और बीच में इन्वेस्टेड, ये मिस कर गए पढ़ना या पढ़ के भी अगर नहीं समझ पाए तो सीधा सा काम वही करते हैं, ये बाईस हज़ार करते हैं और सोचते हैं कि यहाँ से तो आंसर आसानी से निकल गया, मतलब पहला ही एलोन सही होगा आंसर देने के लिए। ठीक है, तो ये गलती आप नहीं करेंगे। ये आपको इन्वेस्टमेंट दिया गया है कि तीनों ने मिला के इतना रुपए बिजनेस में लगाया, लेकिन उनको प्रॉफिट कितना हुआ ये कहीं नहीं अभी पता है। तो पहला केवल स्टेटमेंट पढ़ के हम आंसर नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि प्रॉफिट का रेशियो पता है हमको, अब प्रॉफिट कितना हुआ है ये जानना है। दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं, profit earn at the end of three year is three by eight of total investment. केवल अब दूसरा पढ़िए, ऊपर वाले को भूले रहिए कि प्रॉफिट जो आया तीन साल के बाद वो टोटल इन्वेस्टमेंट का क्या है, तीन बटे आठ हिस्सा है। ठीक है, तीन बटे आठ हिस्सा है टोटल इन्वेस्टमेंट का। अब देखिए आप मेन क्वेश्चन को देखिए तो आपको कहीं टोटल इन्वेस्टमेंट दिख रहा है क्या? तो कहीं भी आपको टोटल इन्वेस्टमेंट नहीं दिख रहा है, तो दूसरे वाले क्वेश्चन से भी आप आंसर तक नहीं पहुंच सकते हैं। मतलब दूसरा वाला स्टेटमेंट आप लगाएंगे भी तो आप आंसर को नहीं फाइंड कर पाएंगे। चलिए तीसरा देखते हैं, the average amount of profit earned per year is rupees two thousand seven hundred and fifty. कह रहे हैं कि एवरेज दिया गया है प्रॉफिट जो हर साल मिलता है कितना है, दो हज़ार सात सौ पचास रुपये। अब ये आपके लिए यूज़फुल इन्फॉर्मेशन है। आपको कह रहे हैं कि हर साल दो हज़ार सात सौ पचास रुपये एवरेज मिलते हैं, मतलब तीनों साल में कितना मिला होगा, तो दो हज़ार सात सौ पचास को आप तीन से गुणा कर दीजिए। ठीक है, टोटल आप कर लीजिए, इसे दो सौ गुणे तीन करेंगे कितना आएगा, छः हज़ार आएगा, और ये आपका पचहत्तर गुणे में तीन करेंगे तो ये कितना आएगा आपका दो सौ पच्चीस। तो दोनों को अगर ऐड कर लीजिए आठ हज़ार दो सौ पचास, ये आपको वैल्यू मिल जाती है। देखिए इस तरह के कैलकुलेशन आपको माइंड में ही करने होंगे। मैंने यहाँ आपको बताते तब पर भी काफ़ी लेट कर दिया, लेकिन आपको ये सारे कैलकुलेशन माइंड में करने हैं, इसको लिखने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है कोई। तो ये आपको क्या पता चल गया, टोटल प्रॉफिट। बस हमको इसी की तलाश थी, टोटल प्रॉफिट पता चल गया। ए का शेयर हमको जानना है, ए का पाँच बटे ग्यारह गुणे में आठ हज़ार दो सौ पचास, यहाँ से आप आसानी से निकाल सकते हैं। ग्यारह सत्ते सतहत्तर और ग्यारह पाँच। अब पाँच से गुणा करना किसी भी नंबर को बहुत ही आसान होता है, बस उसे दो से भाग दीजिए, जीरो आगे बढ़ा लीजिए। इसे दो से भाग देंगे कितना आएगा, तीन सौ पचहत्तर, जीरो आगे बढ़ा लीजिए, हमको क्या पी का शेयर मिल गया। मतलब तीसरा वाला जो स्टेटमेंट है उसका प्रयोग करके हम आसानी के साथ आंसर तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी माइंड अपना अप्लाई करेंगे तो ये पूरा काम कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल कुछ नहीं करने की ज़रूरत। आपको बस इतना पता होना चाहिए कि आपको प्रॉफिट का रेशियो पता है। कहीं से भी अगर मुझे किसी एक पर्सन का प्रॉफिट पता चल जाए या टोटल प्रॉफिट पता चल जाए तो मैं आंसर आसानी से निकाल सकता हूँ। आपसे आंसर तो पूछा नहीं गया। तो आपने देखा क्या कि आपको पहले में कुछ नहीं हिंट मिलता है प्रॉफिट का, दूसरे में कोई हिंट नहीं मिलता है प्रॉफिट का, लेकिन तीसरे में आपको दे देता है कि हर साल दो हज़ार सात सौ पचास रुपये वो प्रॉफिट के रूप में प्राप्त कर रहे हैं। मतलब तीन साल में कितना प्राप्त कर लेंगे, आपको प्रॉफिट टोटल पता चल जाएगा और आप तीसरे क्वेश्चन से ही आंसर निकाल सकते हैं। मतलब जो आपका तीसरा स्टेटमेंट होगा वो क्या हो गया, सही हो गया। लेकिन जब आप ऑप्शंस को देखेंगे तो यहाँ पे आपको कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता है जो ये कहता हो कि केवल और केवल तीसरा ऑप्शन ही सही है। इसका मतलब क्या है कि हमको फिर से फर्दर देखना होगा कि क्या हमने जो ऊपर दो स्टेटमेंट्स गलत किए थे उन दोनों को कंबाइन करके भी आंसर ला सकते हैं क्या। तो देखेंगे अगर आप तो सॉल्व करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, ला सकते हैं कि नहीं बस ये देखना है। तो देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट बात की जा रही है कि टोटल इन्वेस्टमेंट कितने का है, बाईस हज़ार का है। दूसरे में बात की जा रही है कि तीन साल में टोटल इन्वेस्टमेंट का थ्री बाई एट हिस्सा हुआ है क्या प्रॉफिट। तो टोटल इन्वेस्टमेंट आपको पहले से पता चल गई, दूसरे हिस्से हिस्से से क्या पता चल जाता है कि प्रॉफिट कितना है, इस टोटल इन्वेस्टमेंट का तीन बटे आठवां हिस्सा है। तो इन दोनों को आप दोनों को अगर मिला के देखेंगे तो आपको क्या पता चल जाएगा, टोटल प्रॉफिट कितना हुआ होगा। मतलब दोनों को अगर आप कंबाइन कर दीजिए पहले और दूसरे को, तब पर भी आपको आंसर पता चल जाना है टोटल प्रॉफिट। टोटल प्रॉफिट पता चल जाएगा, शेयर निकालना फिर क्या होगा, बहुत ही आसान है। मतलब हम पहले और दूसरे दोनों का प्रयोग करके भी आंसर निकाल सकते हैं और तीसरे का सिंगल का प्रयोग करके आंसर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको बी ऑप्शन मिल जाता है क्या, आइदर थ्री ओनली, मतलब क्या कि या तो केवल तीसरे से ही और two one and two together, या फिर पहले और दूसरे का प्रयोग करके भी आप आंसर तक पहुँच सकते हैं। तो इसी तरह आपको क्वेश्चन को परफॉर्म करना है। अब देखिए ये आपका क्या है, Data Sufficiency के लिए आपका पहला पार्ट है, इसलिए मैं बहुत थोड़ा इजी जा रहा हूँ, थोड़ा धीमे धीमे बता रहा हूँ। क्वेश्चन हो सकता है आपको लंबे लग, लग रहे हों कि खींच रहे हैं, लेकिन ये ज़रूरी भी है। अगर आपका बेस अगर सही नहीं होता है तो आगे चल के आप बहुत सारी छोटी छोटी मिस्टेक्स करते हैं और वही सिलेक्शन में आपके हिंड्रेंस बनती हैं। चलिए चलते हैं चौथे क्वेश्चन पे। चौथा क्वेश्चन क्या है, for how much period does B join. आपसे पूछा गया है कि बी ने कितने समय तक ज्वाइन किया है, मतलब आपसे पीरियड पूछा गया है, टाइम पूछा गया है बी का। तो बी का आपको टाइम पीरियड बताना है, कैसे बता सकते हैं, हम स्टेटमेंट्स को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। A began a business with rupees eighty five thousand. अब केवल इसका प्रयोग करके हम क्या बी का टाइम पीरियड पता कर सकते हैं क्या? जाहिर सी बात है बिल्कुल नहीं कर सकते।
He was joined afterwards by B with rupees forty two thousand five hundred. अब केवल इस स्टेटमेंट को पढ़ के भी आप बी का टाइम पीरियड बता सकते हैं क्या? तो बिल्कुल नहीं बता सकते हैं। आई होप आप इतना एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। तीसरा पढ़िए, if the profit at the end of the year are divided into the ratio three is to one. अब यहाँ पे प्रॉफिट तो आपको बता दिया गया थ्री इज टू वन में डिवाइडेड है, लेकिन अगर आप देखिए मेन क्वेश्चन को तो यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट नहीं पता है कितने पीरियड तक है, क्या कुछ है, तो केवल तीसरे का प्रयोग करके भी आप आंसर तक पहुँच सकते हैं, तो बिल्कुल भी नहीं, तीनों का प्रयोग करके आप आंसर तक नहीं पहुँच सकते। अब हम क्या करेंगे, कंबाइन करने का काम शुरू करते हैं। ए बिजनेस स्टार्ट करता है पचासी हज़ार रुपये से, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं एट्टी फाइव थाउजेंड, ये आपके समझने के लिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। He was joined afterward by B with rupees forty two thousand की बी कब ज्वाइन करता है आफ्टरवर्ड्स, कितने समय बाद नहीं पता, यही आपको निकालना है। बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये के साथ ज्वाइन करता है कितने समय के लिए, टी समय के लिए मान लेते हैं, और ए तो पूरे समय के लिए ज्वाइन किया है इसलिए इसे बारह से गुणा कर दीजिए आप, ठीक है। एंड ऑफ द ईयर कह रहे हैं कि, और कह रहे हैं कि इसका प्रॉफिट कितना आया है, तो प्रॉफिट आया है थ्री इज टू वन का। अब यहीं पे अगर ये आपको नहीं पता होता तो इस क्वेश्चन को भी आप सॉल्व नहीं कर सकते थे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टी की वैल्यू आपको पता नहीं है, यहाँ पे आपको जब रेशियो भी नहीं पता है प्रॉफिट का, फिर आप सॉल्व नहीं कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे आपको प्रॉफिट का रेशियो दे दिया गया, अब ईजिली इसे आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जो कट रही हैं वैल्यूज़ उन्हें कट कर दीजिए, 425 850 को दो बार में कट कर देगा, बारह गुणे दो कितना हो जाएगा चौबीस, और यहाँ पे क्या बचेगा अपॉन में टी, और ये क्या होगा थ्री अपॉन में वन। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तीन इसे आठ बार कट कर देगा, टी की वैल्यू कितनी आ गई एट। मतलब क्या हुआ कि अगर हम तीनों को कंबाइन कर दे रहे हैं तो आंसर हमको मिल जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए क्या है, ऑल वन टू एंड थ्री, ये ऑप्शन आपका क्या होता है, सही होता है। अगर हम केवल पहले को लेते हैं एट्टी फाइव थाउजेंड ए का इन्वेस्टमेंट है, और आखिरी को लेते हैं कि profit at the end of the year क्या है थ्री इज टू वन है, तो हम क्या निकाल सकते हैं बी ने कितने दिन तक ज्वाइन किया है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि फिर हमको ना तो इन्वेस्टमेंट पता है और टाइम तो पहले से ही नहीं पता है। तो यहाँ पे आपके क्या हो जाते हैं, दो अननोन हो जाएंगे जो हम नहीं फाइंड कर सकते हैं। पहले और दूसरे को अगर केवल लेते हैं, तीसरे को नहीं लेते हैं, तो क्या आंसर निकाल सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि फिर से वही बात हो जाएगी। आपको ये तो पता चल जाएगा एट्टी फाइव थाउजेंड है बारह महीने के लिए, और ये आपका क्या है बयालीस हज़ार पाँच सौ है, कितने दिन के लिए नहीं पता, और आपको यहाँ पे प्रॉफिट का रेशियो भी नहीं पता, तो आगे आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते थे। तो यहाँ से भी आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो एक ही तरीका है क्या कि आप तीनों को कंबाइन करें तो आपको आंसर मिल जाएगा। आई होप आपको समझ में आया होगा। चलिए चलते हैं पाँचवें क्वेश्चन पे।
पांचवा क्वेश्चन कह रहा है Rahul, Anurag and Vivek started a business together, in what proportion would the annual profit be distributed among them. कि तीन लोग हैं, इन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया है साथ में, कह रहे हैं कि किस प्रपोर्शंस में उनका जो एनुअल प्रॉफिट है उसे डिवाइड किया जाएगा। मतलब आपको क्या निकालना है, P one is to P two is to P three, ये आपको निकालना है। तो ये आप कैसे निकाल सकते हैं, अगर आपको इन्वेस्टमेंट्स पता हो तो आप इजीली निकाल सकते हैं। चलिए स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं। कह रहे हैं Rahul got one fourth of the profit, कि राहुल कितना प्रॉफिट प्राप्त करता है। अगर मैं यहाँ पे ऐसे राहुल ले लूँ, प्रॉफिट कितना प्राप्त करता है, एक बटे चार हिस्सा। तो यहाँ से क्या मैं तीनों का निकाल सकता हूँ कि उनका क्या रेशियो रहा होगा प्रॉफिट में, तो नहीं। Rahul and Vivek contributed 75% of the total investment, कि राहुल और विवेक ने क्या किया, दोनों को मिला दें तो 75% इन्वेस्टमेंट किया। क्या यहाँ से मैं निकाल सकता हूँ कि तीनों का रेशियो कितना होगा, P one is to P two is to P three, तो बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, तो दोनों ऑप्शन गलत हो गए। तो हम क्या करते हैं, एक बार कंबाइन करके देख लेते हैं क्या मिल जाता है हमको कंबाइन करने के बाद आंसर। तो हम यहाँ पे देखते हैं Rahul got one fourth of the profit, कि राहुल को कितना रुपये मिलता है प्रॉफिट का, वन फोर्थ। तो प्रॉफिट का जो भी हिस्सा मिलेगा वो कैसा होगा, उसके इन्वेस्टमेंट के हिसाब से ही मिलेगा। हमने पहले पार्ट में ही देखा था क्या कि प्रॉफिट इन्वेस्टमेंट के हिसाब से ही मिलता है, मतलब राहुल ने एक चौथाई हिस्सा इन्वेस्ट भी किया होगा तभी उसको एक चौथाई हिस्सा मिल भी रहा है। तो हम अगर मान लेते हैं कि टोटल जो इन्वेस्टमेंट है वो कितनी है, सौ रुपये है। ठीक है, तो प्रॉफिट राहुल का कितना होगा, इसका एक चौथाई ही होगा। ठीक है, तो कितना आ जाएगा, पच्चीस रुपये। ओके, कह रहे हैं Rahul and Vivek contributed 75% of the total investment. कह रहे हैं राहुल और विवेक ने टोटल इन्वेस्टमेंट जो कि क्या है सौ रुपये, इसका पचहत्तर परसेंट क्या है इन्वेस्ट किया है, कंट्रीब्यूट किया है। तो सौ का पचहत्तर परसेंट कितना आएगा, पचहत्तर रुपये। राहुल का हमको पता है क्या है इन्वेस्टमेंट या कह सकते हैं प्रॉफिट, दोनों एक ही चीज़ हो जाती है यहाँ पे, कितना है पच्चीस रुपये। तो विवेक का कितना हो जाएगा, पचहत्तर माइनस में पच्चीस, कितना आ जाएगा पचास रुपये। तो विवेक का हमको कंट्रीब्यूशन पता चल जाता है या प्रॉफिट पचास चल जाता है कितना, पचास रुपये है। अब बचा कौन है, बचा है अनुराग। अब देखिए अनुराग का क्या होगा, टोटल इन्वेस्टमेंट क्या है हंड्रेड परसेंट आपका, या प्रॉफिट समझ लीजिए आपका क्या हंड्रेड परसेंट। राहुल का कितना गया पच्चीस परसेंट या पच्चीस रुपये, विवेक का कितना आ गया पचास परसेंट या पच्चीस रुपये आ गया। तो अनुराग का कितना आएगा, पचास और पच्चीस जोड़ेंगे कितना होगा पचहत्तर, सौ में से घटाएंगे कितना आ जाएगा, अनुराग का आ जाएगा पच्चीस रुपये। ठीक है, तो यहाँ से आपको सबके प्रॉफिट परसेंटेज पता चल जाते हैं, प्रॉफिट रेशियो पता चल जाते हैं क्या है, राहुल, अनुराग और विवेक। मैं ऐसे लिख देता हूँ, राहुल का कितना है पच्चीस रुपये, अनुराग का भी कितना आया पच्चीस रुपये और विवेक का कितना आया है पचास रुपये। ठीक है, अब आपको इनके रेशियो निकालने हैं तो आसानी से निकाल सकते हैं, पच्चीस से कट करेंगे one is two one is two two.
आपको यहाँ से रेशियो मिल जाता है। मतलब आप अगर दोनों को अगर कंबाइन करते हैं तो आपको इनके जो प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन है या जो रेशियो है वो आपको पता चल जाता है कैसे वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। लेकिन अगर सिंगल आप जाते हैं तो आप पता नहीं कर पाएंगे। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा? Both one and two are necessary to answer, मतलब दोनों की ज़रूरत पड़ेगी आंसर को निकालने के लिए। हो सकता है कुछ लोगों को यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही हो इस पार्ट को समझने में, इस पूरे पार्ट को समझने में हो सकता है प्रॉब्लम हुई हो, तो कुछ नहीं करिएगा, एक बार वीडियो को और देखिएगा तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। और खुद से भी सोचेंगे तो आपको पूरी बात समझ में आ जाती है कि जितना हमारा इन्वेस्टमेंट होता है प्रॉफिट भी हम उसी हिसाब से ही बांटते हैं। तो अगर हमारा इन्वेस्टमेंट एक चौथाई है तो हमको एक चौथाई प्रॉफिट मिलता है, अगर हमारा इन्वेस्टमेंट आधा है तो आधा पैसा हमको मिलता है प्रॉफिट के रूप में। ठीक है, तो अगर आपसे यहाँ पे पूछा जाता है कि अगर किसी को एक चौथाई हिस्सा मिलता है तो यहाँ पे हम बता भी सकते हैं कि उस, उसने एक चौथाई हिस्सा क्या किया होगा, कंट्रीब्यूट भी किया होगा। तो यहाँ पे हमने मान लिया था टोटल इन्वेस्टमेंट सौ रुपये का था, तो अगर एक सौ एक चौथाई किसी को मिला है तो उसका कितना रुपये उसने लगाया होगा, पच्चीस रुपये लगाया भी होगा और पच्चीस रुपये का उसे क्या हुआ, प्रॉफिट भी देंगे। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो ये आपका क्या था, Data Sufficiency का भी पार्ट था और पार्टनरशिप के क्वेश्चंस भी मैंने आपको साथ ही साथ में एक्सप्लेन किए हैं। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पसंद आया है कि नहीं। अगर आपको पसंद आया है तो मैं आगे भी जितने और पार्ट्स बचे हैं जो मैंने पहले भी करा दिए हैं, जैसे time and work, time and distance वाले क्वेश्चंस जो होते हैं, उन सब पे मैं Data Sufficiency के क्वेश्चंस भी लाऊंगा, जो आपको पसंद भी आएंगे कॉन्सेप्ट वाइज भी, और आपको पता भी चलता रहेगा कि कैसे इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करें, और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही इसे सब्सक्राइब करिए, जिससे आपको डेली की अपडेट्स मिलती रहेंगी, मैं जो भी नई वीडियोस डालता रहूँगा। ओके, तो आज ही इसे सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को भी बोलिए सब्सक्राइब करेंगे, उनको भी बताइए कि आप कैसे इन सारे क्वेश्चंस को कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए थैंक यू एंड बाय।